कि ये कूलर चार हज़ार समथिंग का आता है। कितने का आता है सर? आपसे कितने लिए?
साढ़े आठ हज़ार।
साढ़े आठ हज़ार रुपये, आप सोच सकते हो। रैम का फ्रीक्वेंसी हमने बढ़ा दिया। अब हम इसको जो कुछ चीज़ें चेंजेस करेंगे। हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है मनोज। दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। इसका नाम है ManojVideoMixing point। तो दोस्तों अभी एक मेरे पास में एक भाई आया हुआ है राजस्थान से, जिनका पीसी आप मेरे सामने में देख सकते हो। इस पीसी के अंदर में core I nine tenth generation का प्रोसेसर लगा हुआ है और एक डुअल टावर वाला कूलर भी लगा हुआ है इसके अंदर में, जो कि डीप कूल का है। और दूसरा जो कूलर पहले भाई ने लगाए थे वो ये लगाए थे लिक्विड कूलर, इनको हटा के ये डुअल टावर वाला कूलर लगाए हैं। और इसके अंदर में जो एसएसडी है, इस जगह में आप देख सकते हो, ये में जो जेन फोर का एसएसडी जेन थ्री की जगह लगा है, जेन थ्री का एसएसडी जेन फोर की जगह लगा हुआ है। इनमें अभी भाई का कहना मैं कि जैसे मैं इसको चेंज करता हूँ तो सिस्टम शटडाउन नहीं होता ना, शटडाउन नहीं होता। तो इनमें एक ही प्रॉब्लम होता है और प्रॉब्लम होता है इसका बायोज का। तो बायोज आपको करने पड़ेंगे फ्लैश, जिनके साथ में भी ये इशू हुआ है वो भाई अपने बायोज का फ्लैश कर लेना। लेकिन BIOS FLASH करने से पहले आप ये इसका खुद का जो इसका बोर्ड का बायोज होता है उसे हमें बैकअप लेना होता है। बैकअप बना के तभी जाके करना। अगर डायरेक्टली करोगे बायोज को अपडेट कह लो या फिर फ्लैश कह लो तो आपके लिए फिर इशू हो सकता है। तो बैकअप रहेगा तो आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। अब बातें करें भाई मेरे पास में पीसी लेके क्यों आया है, तो पीसी लाने के रीज़न ये है कि भाई क्या अभी कहना मैं कितने देर के वीडियो आप कितने देर में एक्सपोर्ट करते हैं अभी?
एक घंटे का चालीस मिनट में कर रहा है।
एक घंटे का चालीस मिनट है। और जब ये कूलर लगा हुआ था तब
तो अठारह उन्नीस मिनट।
तब अठारह उन्नीस मिनट। अभी जो है इसका मतलब ये ज़्यादा ले रहे हैं, जब डबल टाइम हो गया।
डबल टाइम हो गया।
इसके अंदर में एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आप मदरबोर्ड से इसका आरजीबी कंट्रोल कर पाते हो?
नहीं।
होगा ही नहीं। पता है क्यों? क्योंकि इसके तार ही नहीं लगा है।
नहीं ये हाँ ये तो नहीं लगा।
ये ए आर जी बी का केबल है,
ये सर क्या है, मैंने लगाए थे फैन तो। मैंने ला के लगाए, खाली खाली जगह दिख रही थी ना इसमें तो मैंने फैन लगा दी ला
वो सही है, लेकिन ये ये जो आप देख रहे हो ना ये चीज़,
तो मैंने मदरबोर्ड से इसलिए सेटिंग वो नहीं करी थी, मैंने छेड़
ये मदरबोर्ड पे आप इसको लगा दोगे तो इनका सॉफ्टवेयर आता है गीगाबाइट वाले का ए आर जी बी के नाम से, वो आप लगाओगे तो उससे आप कंट्रोल कर सकते हो।
वो सही बात है आपकी, हम समझते नहीं, हमने बोर्ड से छेड़छाड़ नहीं करी इसलिए।
अरे कोई छेड़छाड़ करनी भी नहीं चाहिए सर। चलो तो फिर मैं आपका काम स्टार्ट करता हूँ।
आप अपने हिसाब से।
हाँ, अब मेरा मानना है दोस्तों, अगर आपने लिक्विड फैन लगाए हो तो ऐसे गलती नहीं करना कि लिक्विड हटा करके एयर कूलर लगा देना। लिक्विड फैन सबसे ज़्यादा बढ़िया होता है, क्योंकि मैं खुद भी पर्सनली यूज कर रहा हूँ। आप देख सकते हो मेरे मशीन में वहाँ पे लगा हुआ तीन सौ साठ एम एम का कूलर लगा हुआ है।
तो कभी भी ये चीज़ आपको नहीं करना चाहिए और ना ही किसी को मैं राय देता हूँ कि भैया जी लिक्विड हटा करके एयर कूलर लगा लो। एयर कूलर लगाने से मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि मशीन ख़राब हो जाता है, लेकिन इसका लुक काफ़ी ज़्यादा टेढ़ा हो जाता है। अगर आप इसके अंदर में आप रैम चेंज करने के लिए सोचोगे ना तो ये पूरा आपको खोलना पड़ेगा, तब आप इसके अंदर में रैम लगा सकते हो। अगर आप डायरेक्टली लगाना चाहोगे तो नहीं कर सकते, तो ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। लिक्विड के अंदर में क्या होता है कि पूरा चीज़ हमें देखता रहता है, कभी भी कोई भी चीज़ें हम चेंज कर सकते हैं। तो अब हम इसके अंदर में देखते हैं कि इशू क्या है, उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट बताता हूँ। तो सिस्टम दोस्तों बूट हो चुका है। अगर आपके पास डिस्प्ले ना हो तभी भी आप दे पता कर सकते हो कि ये सिस्टम मेरा बूट हुआ है या नहीं हुआ है। यहाँ पे एक लाइट है रेड कलर का, पहला जो होता है सीपीयू को होता है, दूसरा रैम को होता है, तीसरा जो है आपका बूट का होता है। तो बूट पे जैसे जाएगा तो बूट पे जा करके आगे में जा करके रुक जाएगा आपका डिस्प्ले के ऊपर, तो आप समझ लेना कि हमारा पीसी ऑन हो चुका है। अब ये भाई लोग बहुत दूर से आए हुए हैं, क्योंकि आपने मेरे पास पहले भी कॉल किया था ना, मेरे ख्याल से पाँच सात मिनट मैंने आपसे बात किया था।
हाँ जी हाँ।
आप लोग राजस्थान से हो, आप राजस्थान से आए हुए हैं।
करौली डिस्ट्रिक्ट।
अभी ये सिस्टम तो हमारा ऑन हो गया है, अब हम इसमें डिस्प्ले जोड़ते हैं, देखते हैं इसमें अंदर में प्रॉब्लम क्या है। कितने का फैन मिला था ये वाला?
उसने ही डाला।
कितने का?
साढ़े आठ का।
साढ़े आठ हज़ार रुपये का ये वाला।
तीन तीन साढ़े तीन हजार रुपए का है।
हाँ ये
बोल रहा हूँ तीन साढ़े तीन हजार रुपए का फैन है।
काट रहा हूँ फैन लगाया शायद।
हम्म
फिर फैन लगवा रहा था मैं एक्स्ट्रा इनको।
हाँ
खाली जगह दिख रही थी, मैं एक्स्ट्रा फैन लगा दो तो ग्यारह ग्यारह सौ रुपये का लगा रहा था। और सादा फैन और आरजीबी भी नहीं है, आरजीबी भी नहीं किया, मना कर दिया मैंने, मैं वहाँ से ले लूँगा जयपुर से।
नहीं नहीं,
फिर मैं जयपुर से लेके आया हूँ।
पहले बात तो उन्होंने जो गलती की वो यही नहीं निकालना चाहिए था, ये कभी नहीं निकालना चाहिए भैया।
ये नहीं निकालना।
बस
फिर मैंने इसको सर्च करा यूट्यूब पे और सबको सर्च करा, फिर सबको सबने यही दिखाया मेरे को, जितने भी ना यही दिखाया ना, तो आप लिक्विड कूलर लगाओ जितना भी I nine पे।
हाँ हाँ, लिक्विड कूलर जो है बेस्ट होता है।
हाँ।
एयर कूलर जो होते हैं ना, सब कुछ को एक तो ढक देते हैं, और दूसरी बात कि उसके अंदर में आपको रैम वगैरह चेंजेस करोगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है।
मतलब आपने भी बोला आपने यूट्यूब में कि ये लगाना चाहिए I nine पे, ये नहीं लगाना चाहिए तो।
बिल्कुल भैया जी, क्योंकि मैं ऑलरेडी आपके सामने देख रहा हूँ I nine machine है ना थर्टीन जनरेशन का, उसका कूलर किधर गया वो पड़ा हुआ है। कभी भी पावर सप्लाई अच्छा लगाओ, क्योंकि भैया जी ये सब चीज़ें जो यार वन टाइम होता है, एक बार आप इन्वेस्ट करोगे ताकि वो सालों साल चलेगा।
और डबल डबल फैन से कुछ फर्क पड़ता है इसमें?
किसमें?
इसमें
हाँ मतलब रे इसका रेडिएटर बड़ा हो जाता है।
बड़ा हो जाता है थोड़ा, हीटिंग कम हो जाती है।
हाँ देखो शिवा जनरेटर होता है, जनरेटर में ये जो कूल ये कूलर होता है उसे रेडिएटर बोलते हैं, इसे भी रेडिएटर ही बोलते हैं।
हाँ हाँ हाँ
इसके अंदर में पानी होता है, इसके अंदर में केमिकल होते हैं, ठीक है।
सही
तो ये एक एक पाइप से जो है इधर से जाता है, यहाँ मोटर होता है जो कि पानी को सर्कुलेट करता है, जिनकी वजह से हीटिंग का इशू कभी नहीं आते।
सही।
और एयर कूलर में क्या होता है कि ये जो एक तो पहले बात इतने बड़े होते हैं, बहुत काफ़ी ज़्यादा वेट हो जाते हैं, देखने में अच्छे नहीं लगते।
और उसको सीपीयू और सीपीयू को थोड़ा सा और जकड़बंद कर देते हैं, हवा नहीं लगने देते हैं और।
हाँ तो फ्रेंड अभी जो है मैं इस पीसी के अंदर में BIOS FLASH करूँगा। अभी देख रहे हो यहाँ पे मैंने BIOS डाउनलोड किया है इसके वेबसाइट से, और ये इसका BIOS है, इसे हम फ्लैश करेंगे। बहुत सारा भाई फ्लैश भी कहते हैं, बहुत सारा भाई इसे अपडेट भी कहते हैं। तो इसको करने के लिए अगर आपके पास में एक्सपीरियंस हो तो ही करना, अदरवाइज इनमें हाथ भी नहीं लगाना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा रिस्क का काम हो जाता है। सिस्टम को करेंगे रीस्टार्ट, एफ ट्वेल्व का बटन दबाते रहेंगे, क्योंकि हर मदरबोर्ड का BIOS अलग-अलग होता है। मैंने पिछले वीडियो में भी अपना बताया था कि हर मदरबोर्ड का BIOS अलग-अलग होता है। अभी आप ये देखो क्या लिखा हुआ आ रहा है, क्या लिखा है सर?
BIOS setup time.
अभी तो मैंने कुछ इसमें किया नहीं है। यही इशू है जो कि आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है, और ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा रिस्की का होता है। उन्होंने आपको ये बोला था मैं इसमें बायो सेट कर दे रहा हूँ।
हाँ।
<laughs> अरे अभी मैं एक एक BIOS को एक्सप्लेन करता हूँ। ये देखो, इंटरनल ग्राफिक ऑटो पे है, जो कि ये होना ही नहीं चाहिए।
मतलब कुछ नहीं करा शायद। हाँ जी। ऑटो पे।
हाँ, ये इसे अनेबल होना चाहिए। हालांकि मैं अभी इसको नहीं छेड़ूंगा क्योंकि मैं देख लेता हूँ कि अगला बंदे ने क्या क्या किया है, उसके बाद मैं आपको भी दिखा दूंगा। मेमोरी एक्सएमपी डिसेबल है, यानी कि आपके कंप्यूटर में रैम पूरा तरीके से यूज नहीं हो रहा है।
अच्छा।
कितने मेगाहर्ट्ज का आपने रैम लगाया है इसमें?
इसमें मेगा आठ पता नहीं है, बत्तीस जीबी लग रहा है।
बत्तीस जी बी का रैम है जो अभी आपका रैम यूज हो रहा है। मैं आपको बता देता हूँ कितने यूज हो रहा है। बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज का आपका रैम है।
अच्छा, इक्कीस सौ हो रहा है इसमें शायद।
हाँ, इक्कीस सौ छियासठ मेगाहर्ट्ज रैम ये आपका यूज हो रहा होगा।
इक्कीस सौ हो रहा था।
अगर MANUAL BIOS SETTING किया हुआ होता कोई भी आदमी तो ये चीज़ उसे डिस अनेबल करना चाहिए।
सही है।
अब मैं इसको अभी, क्योंकि मैं इसे BIOS को ब-, मैं फ्लैश कर रहा हूँ, क्योंकि BIOS फ्लैश करूँगा तो ये सारा चीज़ अपडेट हो जाएगा। अभी मैं जो हूँ इसका फर्स्ट BIOS में जाके चेक करूँगा पहले कि BIOS कौन सा है। यहाँ पे आप देख सकते हो BIOS version F five, BIOS date
इक्कीस।
2021, मैंने आपको सही बोला था। अब ये चीज़ें जो ढूंढना होता है ना, यही बहुत मुश्किल काम हो जाता है, क्योंकि हर मदरबोर्ड का अलग अलग होता है।
अलग अलग
यहाँ पे क्विक फ्लैश एफ एट, ये देखो आ गया से बायोज। यहाँ से जो है हम, ये आपका बायोज हो रहा है फ्लैश, यहाँ पे देख लो भैया, इसे कहते हैं बायोज की सेटिंग,
ये चीज़ तो बताया नहीं मैंने।
ये देखो। और ये चीज़ हर किसी के बस की भी बात नहीं है, कह देना अलग चीज़ होता है, करना अलग चीज़ होते हैं। अभी देखो ये बायोज हो रहा है बूट, देख लो आप लोग देख लो, हो रहा है ना बूट।
हो रहा है।
मैं तो इसमें कुछ नहीं कर रहा।
फाइव से आउट हो रहा है। ये लग गया।
जब कोई आदमी किसी भी कंप्यूटर में MANUAL BIOS SETTING करेगा तो पहला काम जो उनका होता है बायोज को देखना कि मेरा बायोज कौन सा वर्जन का है, ठीक है।
कौन सा?
और ये बायोज अपडेट करने से अच्छे अच्छे आदमी की फटती है। इस टाइम जो है एक मिली सेकेंड के लिए भी अगर लाइट कट गया तो ये आपका मदरबोर्ड ख़राब हो जाएगा। ये बहुत रिस्क का काम होता है, इसीलिए कोई आदमी इसमें हाथ ही लगाना नहीं चाहता। अब मैं आपको बोल दूं कि मैं भैया जी मैं आपकी पीसी में जो है हवाई जहाज़ बना दूंगा, है तो भाई मशीन ही है, इनमें जो प्रॉब्लम होगा मैं उसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूंगा। अब मुझे लगा कि आपकी बायोज में जो है इशू है, पहले बात तो एसएसडी भी आपने जो लगाए तो ठीक है चलो, लेकिन अभी ये देखो कितना टाइम लिया, तकरीबन तीन मिनट हो गया इसको लग अपडेट होते होते।
कम लेता है टाइम
नहीं बायोज के ऊपर बात है, तीस एम बी का बायोज है, हाँ इससे ऊपर का कोई अभी तक इसमें बायोज आया नहीं है। ये कंप्यूटर बायोज हो गया, अपने आप ही रीस्टार्ट होगा, और रीस्टार्ट ये एक बार नहीं होगा, दो तीन बार होगा। वो अभी मैं इसमें कुछ भी नहीं छेड़ूंगा।
बाद में करोगे वो
मैं पहले जो आप जो प्रॉब्लम लेके आए हो, दो बार तीसरी बार ये सिस्टम रीस्टार्ट हुआ है।
उसको सही करोगे।
इसी में लोग घबरा भी जाता है कि यार क्या हो गया, अब तो सिस्टम तो गया। लेकिन एक चीज़ आप ध्यान रखना कि बायोज अगर आप अपडेट करते हो या फिर कोई भी करते हैं, अब बायोज के टाइम पे लाइट कट गया तो कंपनी वाला इसकी सर्विस वारंटी नहीं देता है, ख़त्म। तो इसीलिए कोई भी आदमी नहीं, मैं तो बता दे रहा हूँ भैया जी कि इन
नहीं तो हम क्यों करेंगे सर? आप बैठे हो। हाँ। नहीं आपने बोला मैंने पूछा भी था मैंने सर बायोस अपडेट ऑनलाइन हो जाएगा क्या? मैंने आपसे बोला ना आपने मना कर दिया सर मैं इसकी रिस्क नहीं लूँगा।
देखो आप डिस्प्ले दे दिया और आपका बायोज हो गया बिल्कुल फ्रेश। एक भाई मेरे पास में आए हुए थे यूपी से, उनका भी मशीन मैंने अभी रिपेयर करके दिया था। उस मशीन के अंदर में भैया हाँ भाई पंद्रह दिन नहीं, पता नहीं बोर्ड से बोर्ड पूरा कंप्यूटर उसको बनाया था, क्या बोलूँगा।
हाँ बोल रहे थे आप पंद्रह दिन से वो बोर्ड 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 कुछ ऐसे। हाँ।
अब हम इसमें करेंगे MANUAL BIOS SETTING, ठीक है।
अच्छा।
अब हमारे बिजली का कोई इशू नहीं है, तो मैं अभी क्या करूँगा, पहले आपने देखा कि मैंने इससे पहले कम इन्वर्टर को ऑन कर, इन्वर्टर था लेकिन मैंने उसको यूपीएस मोड पे किया, लो वोल्ट आएगा तो बंद कर देगा।
नहीं है। ब्लैक। सही है।
अब मैं उसको ऑन करूँगा तब जा कर के अब इसके अंदर में, क्योंकि अब हमारे को इशू नहीं है। कुछ लोगों का कहना है कि ग्रा-, ग्राफिक की ज़रूरत नहीं पड़ता है, लेकिन ऐसा नहीं है,
तो वही चीज़ तो पूछ रहा हूँ।
ग्राफिक कार्ड का ज़रूरत पड़ता है। मैं भी आपको बायो सेटिंग करवाता हूँ, अगर आपको देखना है तो आप आके देख सकते हो।
ठीक है, बत्तीस जी बी हाँ जी।
बत्तीस जी बी रैम है। अभी आपका जो कंप्यूटर चल रहा है वो कितना फ्रीक्वेंसी पे है,
इक्कीस सौ तैंतीस।
मैंने आपको यही बताया था अभी, इक्कीस सौ तैंतीस होता है, इक्कीस सौ छियासठ भी होते हैं, ये दोनों फ्रीक्वेंसी पे चल रहे हैं।
हाँ। हाँ जी।
अगर कोई भी आदमी इसको चेंजेस करेगा बायोज में तो वो यहाँ पे आपको पहले ही शो करेगा बेसिक मोड पे।
अच्छा।
लास्ट में हमें जाना होता है एडवांस मोड पे। और ये अभी सीपीयू के फ़ैन चल रहे हैं, आप देख रहे हो, ये सीपीयू का फ़ैन जो है अट्ठाईस सौ आरपीएम तक जाता है, लेकिन ये वाला टावर डुअल टावर का फ़ैन कभी भी अट्ठाईस सौ आरपीएम पे जा ही नहीं सकता।
हाँ जी, हाँ जी। ये जाएँगे अपन लिक्विड वाले चले जाएँगे।
हाँ भैया जी, अब इसके ऊपर मैं अगर मैं बोलने लग जाऊँगा तो बहुत लंबा वीडियो बन जाएँगे ये।
सही है।
तो अभी जो है हम आपके पास में एसएसडी जो लगा हुआ है, देख रहे हो विंडोज़ का एस एन फाइव एटी जो कि जेन फोर एस एस डी है, और जेन सेवेंटी आपका जेन, आपका जो है ढाई सौ जी बी का जेन थ्री एस एस डी है, जो हमने यू एफ आई बनाया है, यहाँ पे देख रहे हो U E F I SanDisk partition one SanDisk, ये आपका जो है हमने पेन ड्राइव लगाया जिससे कि हमने अभी बायोस को फ्लैश किया है।
हाँ। ठीक है। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। पेन ड्राइव।
अभी जो है मैं इसको जाऊंगा एडवांस मोड में। अब हम चले गए एडवांस मोड में, ठीक है जी। तो पहले जो हमारा जो रैम चल रहा था उसको हम रैम का फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे, रैम का फ्रीक्वेंसी हमने बढ़ा दिया।
जी।
अब हम इसको जो कुछ चीज़ें चेंजेस करेंगे। अभी हमारा बायोस के यहाँ पर ऑप्शन दे देगा, रैम जो हमारा मेमोरी इंस्टॉल है वो ये हमारा बत्तीस जी बी है, फ्रीक्वेंसी इसका ठीक है, सब कुछ ओके है। अब हम इसको करेंगे जी सेव, और जो भी चेंजेस करोगे यहाँ पे आ जाएगा इंटर। ये आपका हो गया बायो सेटिंग, इसे कहते हैं MANUAL BIOS SETTING।
अब अब जैसे आप फैन ये चेंज करोगे लिक्विड कूलर, तो उसका फ्रिक्वेंसी ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी वो?
हाँ हाँ, उनमें कभी नहीं छेड़खानी करना।
अच्छा अच्छा अच्छा।
जो कोई आदमी, हालांकि मैं तो हर अपने लगभग लगभग वीडियो बताता हूँ
नहीं, आप बोल रहे हैं ना वो चौदह सौ पे जा रहे हैं ये, और वो अट्ठाईस सौ पे चले जाएंगे।
मेरे भैया जी, मैं ये नहीं कह रहा चौदह सौ जाएंगे, इसकी आरपीएम दो हज़ार से ऊपर ये बढ़ ही नहीं सकता, क्योंकि कंपनी वाला दो हज़ार आरपीएम के ही ये फिक्स करके देगा, तो आप इसको अट्ठाईस सौ आरपीएम पे कैसे कर सकते हो?
अच्छा अच्छा अच्छा। सही है। वो
और जो कूलर का जो होता है ये सब इतने आरपीएम पे कभी जाएगा ही नहीं।
ये जाए।
क्यों? क्योंकि इसमें दो फैन तीन फैन लगे रहते हैं, इसमें रेडियो वाटर लगा है, पानी के थ्रू ठंडा कर रहे हैं, तो उसकी क्या ज़रूरत है?
सही है।
जैसे सीपीयू पे लोड पड़ेगा तो ऑटोमेटिकली उसकी स्पीड बढ़ जाएँगे।
फैन की हाँ इसकी बढ़ती है, इसकी इनकी नहीं बढ़ती है, ये तो फिक्स चल रहे हैं।
हाँ, इनमें जैसे ही लोड पड़ेगा ना तो इसकी स्पीड कम ज़्यादा होगा, जैसे गर्म होगा, इसका खासियत यही होता है कि जैसे तेज हो जाएँगे कम हो जाएँगे, अपने आप होगा।
हाँ तो ये कम ज़्यादा होती है। हाँ कम ज़्यादा ये तेज़ हो जाता है फैन। हाँ, अपने आप होता है मदरबोर्ड।
ये स्टॉक कूलर होता है, इसके अंदर में ये चीज फीचर्स नहीं होते हैं। भाई बेवकूफ़ बना ले तो जो मर्जी बना लो, ये चीज़ हो गया रेडी। इसका की आप लेके आए हो ई डी एस टेन का?
हाँ की है, ये है मेरे पास।
चलो लेके आए हो ना, कि इसी के अंदर है
हाँ इसी के अंदर है, इसमें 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 पड़ी है
हार्ड डिस्क में?
हार्ड डिस्क में।
चलो मैं इसका विंडोज चेंज कर दूं।
चेंज करता हूँ।
चलो,
चलो कोई दिक्कत नहीं, मैं डाल लूँगा वापस।
अरे बीटा सीन का तो कोई इशू नहीं है, टेन के साथ, टेन के साथ में और इलेवन के साथ में आपको फोर भी मिलता है और फाइव भी मिलता है, दोनों ही मिलता है।
कोई भी डाल
मेरे पास में भी तो लाइसेंस किया है। मैं करता हूँ पीसी का शटडाउन, तो आपका जेन फोर के S S D gen four में लगा दूँ। आपका ये काम कर रहा है लेकिन ये थोड़ी देर में छोड़ दे रहा है।
हाँ
अब आ गया ना ये वाला, तो हमने दूसरे पे लगाया इसे। ये आपके मदरबोर्ड के ही इशू है, ये इनबिल्ड इशू है। या तो जिन्होंने पीसी बनाया होगा उसने उस टाइम पे कई बार लोग उल्टा लगा देते हैं। ये वाला जो होते हैं मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। जो इसी में एक साटा एस एस डी पहले आते थे उसमें दो कट होते थे, इसमें सिंगल कट है, इसका मतलब एन वी एम ई, दो कट वाला इसका मतलब साटा। तो मेरे पास में भी था एस एस डी, पर अभी तो नहीं है, नहीं तो मैं आपको दिखा देता। वही उन्होंने घुसा दिया होगा दो कट वाला, जिसको साटा एस एस डी बोलते हैं, ईजिली उसके अंदर में लग जाएगा क्योंकि दोनों साइड में कट होते हैं, जिनकी वजह से इसकी पिन डैमेज हो गया है। ये पिन डैमेज हो गया जिसकी वजह से छोड़ दे रहा है। काम तो कर रही है अभी, लेकिन वो छोड़ दे रहे हैं, कुछ सेकंड के लिए कर रहा है। जैसे उस टाइम में भी
ये तो ये तो अब अब तो काम तो कर रहा है, पर उन्होंने ये कुछ नहीं बोला, चल, चल रहा ही नहीं है इसमें, बंद कर दिया, चालू नहीं है, कोई स्लॉट चेक ही नहीं हो रहा है।
हम्म। नहीं यार ऐसे थोड़ी होता है। विंडोज हो रहा है आपका इंस्टॉलेशन। ये वाला पंखा इसमें लगाने है ना, है क्या चीज़ का ग्राफिक कार्ड अभी आप मत लगाओ, मैं आपको रीजन में समझा देता हूँ।
तो वहाँ पर अभी तो कितने का आ रहा है कितने का नहीं आ रहा। अच्छा।
ग्राफिक कार्ड लगाओगे तो आपको क्या प्रॉब्लम आएगा, बिना ग्राफिक कार्ड के चलाओगे तो क्या प्रॉब्लम आएगा। जितने अपन लोग ग्राफिक यूज करते हैं, ओनली ईडीएस के लिए बात कर रहा हूँ, प्रीमियर के लिए नहीं। आप प्रीमियर यूजर हो भी नहीं, आप ईडीएस यूजर हो, तो ईडीएस के लिए यूज करने के लिए जितना ग्राफिक की जरूरत पड़ता है उस सॉफ्टवेयर का, उससे थोड़ा सा ज़्यादा इस प्रोसेसर के खुद के पास में ग्राफिक होता है, ठीक है। तो जो आप काम करते हो उसके लिए काफ़ी है, तो आप ज़्यादा बड़ा ग्राफिक कार्ड में पैसे क्यों फंसाओगे। अब बात दूसरा बातें आते हैं कि ग्राफिक कार्ड किन लोगों को लगाना चाहिए। ग्राफिक कार्ड वो लोग लगाते हैं या फिर वो लोग लगाना, उन लोगों को लगाना चाहिए जिन लोगों के पास कलर ग्रेडिंग का काम बहुत ज़्यादा होता है। आपके पास इतना टाइम नहीं बचेगा कि आप कलर ग्रेड करोगे।
आप एक ही एक ही क्लिप कलर ग्रेड करोगे? नहीं करोगे। जब आप एक एक क्लिप को कलर ग्रेड करोगे ही नहीं तो आप क्यों अपना पैसे फंसाओगे? अब बात आते हैं जो कितने जीबी के कार्ड चाहिए। सबसे बड़ी गलती लोगों में यही होता है कि कितना जीबी के कार्ड होना चाहिए। मैंने ये नहीं रखता कि जीबी, मैंने ये रखता है कि ग्राफिक का ग्राफिक कार्ड का बीट रेट क्या होता है। एग्जाम्पल की बात बता रहा हूँ। ये मान लीजिए हमारे पास ग्राफिक कार्ड समझ लो, इस ग्राफिक कार्ड का जो कैपेसिटी है, मेमोरी साइज बारह जी बी का है, और उसका बीट रेट जो है एक सौ बिरानवे बीट है। मैक्सिमम लोग यही गलती करते हैं, एक सौ बिरानवे बीट का कार्ड लिया है और बारह जी बी कार्ड है, तो क्या बोलते हैं मेरे को, अगर मेरे पास में बारह जी बी कार्ड है भैया जी, आपका बारह जी बी कार्ड, मेरा आठ जी बी का कार्ड, आपका जो है ग्राफिक कार्ड का बीट रेट एक सौ बिरानवे रहेगा। अगर मेरा ग्राफिक कार्ड का बीट रेट दो सौ छप्पन रहा तो आपका ग्राफिक कार्ड मेरे ग्राफिक कार्ड के सामने कभी चलेगा ही नहीं। रीजन, जब हमारा गले के साइज तो पतला ही होते हैं, अगर हम मुंह में इतना खाना रख लेंगे तो क्या हम इससे एक साथ में निकल सकते हैं? नहीं निकल सकते। तो बीट रेट का काम वो सेम ही होते हैं। जिस ग्राफिक कार्ड का जितना ज़्यादा बीट रेट रहेगा वो उतना ही ज़्यादा महंगा रहेगा। छः जी बी कार्ड ले लो, अगर दो सौ छप्पन बीट का कार्ड लोगे तो उसका कीमत पैंतीस हज़ार रुपये रहेगा। तो ये सब चीज़ जो दुकानदार लोग होते हैं या फिर ये कह लीजिए कुछ ओवर टैलेंटेड आदमी, वो आपको ज्ञान देगा कि बारह जी बी कार्ड ले लो। उनको ये नहीं पता होता है कि भैया जी बीट रेट मायने होता है। बीट रेट जितना अच्छा रहेगा काम आपका उतना अच्छा रहेगा। अभी जो आप इस पे जो एक्सपोर्ट किए हैं, ये हमने अभी कलर ग्रेड भी की थी और सेम कलर ग्रेड अपने वाला फुटेज पे किया था, जबकि डी एस एल आर के वीडियो आपको पता है कितना हार्ड होता है, बहुत हार्ड होता है। और डी एस एल आर के वीडियो ही मैंने आपके पीसी में अभी एक्सपोर्ट किया था। एक घंटा का कितना बताया था, एक घंटा चार मिनट का, एक घंटा आठ मिनट का वीडियो वो बताया था। ग्यारह मिनट पे स्टार्ट हुआ था, लेकिन एक्सपोर्ट के टाइम पे नौ मिनट में हो गया। ये वही मशीन है ना भैया जी, इनमें तो हमने कुछ नहीं करा अभी। अभी तो सिर्फ हमने तो प्रोसेसर के ये सब वगैरह कुछ खोला नहीं, सिर्फ बायोज को हमने अभी फ्लैश किया है। अब जबकि मैंने आपको बोला भी तो कूलर नहीं लगाने के लिए, तो आपने बोला कूलर भी मंगा दो, मैंने कूलर भी मंगा दिया आपका। क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसे होते हैं ना, पता लग जाते हैं। अब बायोज, बायोज के सेटिंग मैंने आपको बताई थी कि क्या होते हैं बायोज, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि जो आप बायोज आपके मदरबोर्ड में है वो सेम ही मदरबोर्ड में किसी और में होगा। जो मेरा मशीन है जिस पे मैं काम करता हूँ वो भी औरस का ही बोर्ड है, ये भी औरस का ही बोर्ड है। इनका बायोज अलग है, उनका बायोज अलग है। अगर ये सेम जो सेटिंग है उस मदरबोर्ड पे अप्लाई करोगे तो हो सकता है कि वो आपका डिस्प्ले भी ना दे। हर मदरबोर्ड के अलग कैपेसिटी होता है ना, बी सीरीज का अलग कैपेसिटी है, जेड सीरीज का अलग कैपेसिटी है, एच सीरीज का अलग कैपेसिटी होते हैं, उसका बायोज का चेंजेस अलग होते हैं। मैंने जो अब पहले भी देखा था, जैसे हमने बायोज में गए तो देखा तो पहले क्या बोला था कि पहले डिफ़ॉल्ट करो, उसके बाद हम आगे कैसे एक्सेस करेंगे, तो हमने किया, उसके बाद ही तो हमने गए। अगर उसी में जो हम करते तो बायोज करप्ट हो जाता।
तो फ्रेंड इस पीसी के अंदर में जो अभी प्रॉब्लम मुझे दिखा है वो ये एयर कूलर का है। ये एयर कूलर जबकि ये तीन चार हज़ार रुपये का आता है, जबकि जिन भी भाई ने भी इनको बनाया है उन्होंने इससे सात हज़ार रुपये लिया, जो कि बहुत गलत बातें हैं। और मैं कभी किसी को रिकमेंड करता भी नहीं हूँ कि भाई एयर कूलर लगाओ I nine जैसे मशीन में। आप इस जगह में देख सकते हो कि कितना ज़्यादा थर्मल पेस्ट डाल दिया। कि जो थर्मल पेस्ट लगाया तो वो सारे के सारे निकल के प्रोसेसर के नीचे में भी यहाँ पे आ गया है, ये यहाँ पे आप देख सकते हो। जिन भाई का ये पीसी है वो भाई को मैंने पहले भी बोला था कि आपके पास में लिक्विड कूलर है उसको लगाओ, उन्होंने बोला नहीं मेरे को जो है दो सौ चालीस एम एम वाला लाया है। मैं दो तीन बार आपको मना किया था ना। तो मैं सबको यही बोलूँगा कि ये कूलर चार हज़ार समथिंग का आता है। कितने का आता है सर?
साढ़े आठ हजार।
साढ़े आठ हज़ार रुपये, आप सोच सकते हो, साढ़े चार हज़ार के कूलर का साढ़े आठ हज़ार रुपये, जो कि गलत बातें हैं। ये कूलर हमने अभी मंगाया है जो कि हम इस पीसी में लगाएंगे। हालांकि हमने बायोस अपडेट किया था, BIOS SETTING की थी, आपके सामने की थी ना, ऐसे तो नहीं था कि मैंने आपको छुपा किया कि भाई भाई दो तीन हज़ार रुपये अगर कोई आदमी लेगा तो आदमी को ये लगना चाहिए कि यार मैं खर्चा करके गया तो मेरे को काम करके दिया। फिर मैंने इसी, इसी के ऊपर मैं टेस्टिंग की थी और मैं बढ़िया चल रहा था। मैं बार बार इसीलिए इसको जो प्रोसेसर के ये चीज़ छू के देख रहा था कि हीट क्यों नहीं हो रहा।
हीट इसलिए वजह से नहीं आ रही हीट।
<laughs> जब कोई चीज़ में बीच में अगर सही से चिपका हुआ रहेगा, थर्मल पेस्ट इसीलिए लगाया जाता है ताकि गैप को मेंटेन किया जाए। अगर जब गैप ही मेंटेन नहीं होगा तो हीट कहाँ से जनरेट होगा, तो ये रीजन होता है।
तो हीट कहाँ से आएगी?
तो पर मुझे नहीं लग रहा है कि किसी को वो नाम लेकर किसी को बदनामी करना चाहिए, गलत बातें हैं।
गलत है,
लेकिन कुछ कुछ लोग ऐसे भी हैं जो दूसरे को हमेशा नीचे दिखाने में कोई कसर नहीं छोड़ते, लेकिन ये गलत है।
सही है।
लेकिन मेरा मानना है कि मैं कभी भी, जब से मैं यूट्यूब पे 2016 से हूँ, और ना ही मैं किसी को बोलता कि भाई तुम क्या कर रहे हो नहीं कर रहे हो, मैं अपने काम से मतलब रखना चाहिए और खुश रहोगे। दूसरे के अंदर में इंटरफेयर करोगे तो आप हमेशा दुखी रहोगे। तो इसको हम फटाफट कर देते क्योंकि आपको भी हो रहा है लेट। अब पहले जब लगा हुआ था तो इतना तकलीफ नहीं हुआ, अब ज़्यादा तकलीफ हो रहा है क्योंकि कोई मतलब नहीं बनता यार। आप संभाल के इसको रख लो।
आप इसको महसूस तो होगा इस चीज़ का।
अभी देखो मुझे थर्मल पेस्ट इसको साफ करना पड़ेगा। अगर मैं ज़रा सा भी इसमें गलती करूंगा तो फिर दिक्कत हो जाएंगे ज़्यादा। सॉकेट में भी चला गया है, देख रहे हो, सॉकेट में भी इस कोने में पहुंच गया, इस कोने में पहुंच गया। अगर थोड़ा दिन अगर और ये नहीं देखते ना तो ये सॉकेट में पहुंच जाता और ये
अंदर
खराब हो जाता, बोर्ड
खत्म।
जाने लग गया सही।
खराब हो जाता।
देखो है ना, मैं गलत तो नहीं कह रहा हूँ,
नहीं, कोई गलत नहीं कह रहे, सही है।
ये गलत बातें हैं यार। किसी से आप पैसा ले रहे हो तो ऐसे नहीं करना।
घट जाएगा ना।
वो मैं सब कर दूंगा, जब मैं करूंगा तो मैं सब कुछ ही कर दूंगा आपका। जो चीज़ नहीं होने वाला होता वो तो मैंने कर दिया, सिंक नहीं होती <laughs> जल्दी, तो ये तो छोटा चीज़ है।
अंदर तो चले जाता है गर्माई से पिघल पिघल के जाता है
हाँ इसीलिए ज़्यादा नहीं, कभी भी किसी भी अच्छे जो PC BUILD करने वाला होगा वो आपको हमेशा जो एक मटर का दाना होता है ना, मटर का दाना, उतना ही थर्मल पेस्ट लगाया जाता है।
हम्म,
थर्मल पेस्ट ज़्यादा लगा दोगे तो क्या आपको क्या लग रहा है, ज़्यादा ठंडा करने लग जाएगा?
नहीं नहीं देखो गैप कम करने के लिए रहता है ये।
हाँ, तो गैप करने के लिए इतना ज़्यादा नहीं।
अटैच हो अटैच हो जाए कोई चीज़
अगर ये सूख के अगर इसके अंदर चला गया, अगर ये हीट हुआ तो आपको पता है कितना प्रॉब्लम हो जाएंगे।
मतलब। सही रहा मैं एक और सिस्टम और कसवा रहा था उसका। ये पहले ये करवा लिया उससे सही नहीं तो वो नया कसवा था तो उसको भी ऐसे ही देता वो तो कंडम करके।
देखो
एक बार चिपक जा छूटा वो नहीं है।
नहीं
और देख लो कहीं पे भी।
नहीं नहीं, अब ठीक है। पूरे हाथ में लग गया थर्मल पेस्ट, इतना ज़्यादा। छोटे कण के मात्रा होते हैं, तो कभी भी पीसी कंपोनेंट में फूक नहीं मारना चाहिए,
अच्छा अच्छा। वो हवा वाली प्रेशर वाली मशीन आती है तो?
उससे कभी नहीं। हाँ, और जब उसमें तो अब उसके बारे में भी आपको ये रख लीजिए ब्रैकेट
एयर वाली मशीन आती है उससे सफ़ाई वफाई करना
कर सकते हैं।
जो अब प्रेशर नहीं मारना है इसमें सिस्टम मार सकते हैं
पंखे पे जल्दी प्रेशर नहीं मारना चाहिए, किसी भी पंखे पे नहीं मारना चाहिए।
अच्छा।
हाँ तो फ्रेंड आप देख सकते हो कूलर मास्टर के डब्बे में से आपको ये ब्रैकेट मिलेगा जो कि आधा किलो रहेगा, और ये दो पंखे। अगर ये मार्केट से अगर आप एक पंखे खरीदोगे तो चौदह सौ पंद्रह सौ रुपये एक मिलेगा ये, क्योंकि ये पंखे ए आर जी बी वाला है। और जो हमारा मेन चीज़ होते हैं वे दो सौ चालीस एम एम का लिक्विड। अब इन भाई ने लिक्विड हटा करके एयर फैन लगाया और फिर से अब लिक्विड लगा रहे दो सौ चालीस एम एम का।
अभी मूर्ख बन गए।
तो दोस्तों मैं इसमें लगा करके फिर जो है वीडियो को, तो फ्रेंड अभी देख सकते हो इस पीसी के अंदर में हमने जो कूलर लगाया है 240 एम एम का, इसको हटा करके डेढ़ किलो के वजन हटा करके हमने इसके अंदर में लिक्विड कूलर लगाया है, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पे देखो कितना बेहतर लग रहा है, देखने में भी अच्छा लग रहा है। अगर कल को भाई चाहे तो रैम भी चेंज कर सकता है ईजिली, इसको लगाने के बाद में आप नहीं कर पाओगे। और जितना महंगा ये कूलर लगाओगे उतना का ही सेम प्राइस का तो ये आ गया ना, साढ़े आठ हज़ार का आपने इसको लगाया और ये भी जो हमारा इससे कम प्राइस में आ गया।
सही है। सही है।
तो काहे के लिए हम इतना ज़्यादा इसमें पैसे इन्वेस्ट करें। अब पहले जैसे कि आप सिस्टम ऑन कर रहे थे तो फ़ैन की स्पीड ज़्यादा होता था, अब अभी हमने किया है परफेक्टली हो रहा है।
नहीं होता ना। अब हो रहा है अब अब हो रहा है।
सही चल रहा है। तो जिन भाई ने ये लगाया है, मैं हालांकि उनका नाम तो नहीं लूँगा। प्राइस मान लो यार चार हज़ार के चीज़ है, चार हज़ार के प्राइस के आप जगह पाँच हज़ार ले लो, ठीक है ना जी, कि आपने मैं भाई मैंने कुरियर से मंगाया है या फिर किसी भी चीज़ से मैं मंगाया हो तो मेरा इतना कॉस्ट लगा है, चार हज़ार की चीज़ का आप पाँच हज़ार ले लो चलेगा, लेकिन वही साढ़े आठ हज़ार रुपये लेना ये गलत बातें हैं। जिनका ये पीसी है उन भाई को तो मैंने बायो उनके सामने हमने अपडेट किया है, बायोज अपडेट किया, और अब बायोज अपडेट करने के टाइम पे क्या क्या प्रोसेस होता है इसमें मैंने आपको पहले ही बता दिया। लेकिन बायोज जिन जिनके पास में भाई पीसी लेके गए थे उन्होंने कहा था कि बायोज अपडेट है, लेकिन मैंने आपको सामने पहले दिखाया ना बायोज का, वो बायोज में कुछ भी ज़्यादा बायोज सेटिंग नहीं की थी।
बहुत चेंज
आज जब भाई ने उनसे पूछा कि बायोज आपने सेट कर दिया तो उन्होंने क्या बोला कि पेन ड्राइव में ही बायोज होते हैं, विंडोज के अंदर में बायोज होता है, वो अपने आप अपडेट हो जाते हैं।
विंडो के में।
अबे यार पैसे ले रहे हो यार, तीन चार हज़ार रुपये ले लो, उनको बोल दो मैं बायोज आपको सेट करके दूंगा भाई, मैं मेरा चार तीन हज़ार बनता है तो आपको देगा, लेकिन ये नहीं कहना चाहिए, क्योंकि मैंने बायोज को सारे चीज़ चेक किया था तभी मैंने बायोज को फ्लैश की थी।
गलत है।
तो ये चीज़ बहुत गलत बात है, क्योंकि भाई लोग राजस्थान से आए हुए हैं, जो कि बहुत दूर से हैं। हालांकि आज सुबह में बारिश भी हो रहा था,
बारिश हो रहा था और गाड़ी भी लेट थी आज बहुत ज़्यादा।
और फिर भी जो है, लेकिन ये गलत हो जाता है तो अच्छा नहीं लगता, ठीक है जी। तो चलो दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। लेकिन आप लोग कभी भी ऐसे गलती नहीं करना, साढ़े आठ हज़ार रुपये के ये लगा के लगा एयर कूलर साढ़े आठ हज़ार रुपये के खरीद के अपने पीसी में लगाना, इतना बड़ा गलती नहीं करना। साढ़े आठ हज़ार का कूलर लगाने कोई मतलब नहीं बनता भैया, उससे बेहतर है कि लिक्विड कूलर लगाओ। हालांकि कुछ महाज्ञानी लोग ये भी बोलेंगे कि भाई लिक्विड कूलर ख़राब होता है, लेकिन आप किसी से भी आप जाके पूछना लिक्विड कूलर ख़राब होता है या फिर एयर कूलर, तो सब आदमी आपको ये बोलेगा कि एयर कूलर से ज़्यादा एफिशिएंट होता है आपका लिक्विड कूलर, एयर कूलर इतना ज़्यादा नहीं होते। के सीरीज पे कभी भी इसको नहीं लगाना। स्पेशली उन भाइयों के लिए कह रहा हूँ जिनके पास में फोर्टीन जनरेशन का मशीन है। अगर उस फोर्टीन जनरेशन के मशीन में आपको ब्लू स्क्रीन दे रहा है तो वो भाई मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो। और दूसरी बात है, कुछ भाइयों का कहना है कि भैया जी फोर्टीन जनरेशन ही बेकार है, तो ऐसे बिल्कुल भी नहीं है मेरे भाई। और ये ब्लू स्क्रीन क्यों आता है, उसका एक ही रीज़न है, होता है वो हीटिंग का। और हीटिंग क्यों होता है, क्योंकि आप कूलर अच्छा नहीं लगाते हो, इसीलिए हीटिंग का इशू आता है। अभी मेरे पास में महाराष्ट्र का एक बंदा जिनके मशीन में इतने बड़े एयर कूलर लगा हुआ था, वो बंदा मशीन लेके आया हुआ था। एक बंदा गुजरात से आए हुए थे मशीन लेकर के, स्पेशली ये हीटिंग का इशू, वो भी ऑनलाइन वगैरह पता नहीं कहाँ से क्या परचेस किया था। और वो भाई मेरे को बता रहा था कि भैया जी मेरे मशीन में ये प्रॉब्लम आ रहा है, मैंने उनको ठीक करके दिया, उसके भी वीडियो मैं बहुत जल्दी अपलोड करने वाला हूँ।
तो मेरा मानना यही है, सारा चीज़ का समाधान है, लेकिन किसी को वो चीज़ आता है और किसी को नहीं आता है। पाँच छः लोग आए हुए हैं, दूर दूर से आए हुए हैं चल के, क्या बताऊं। और उन लोगों से बातचीत करता हूं तो कुछ लोग आते कहते हैं भैया जी मैं कैमरा पर नहीं आऊँगा, और कुछ लोग ऐसे ही बैक में बता देते हैं। जैसे कि राजस्थान वाला भाई ने बोला कि साढ़े चार हज़ार का कूलर था, साढ़े आठ हज़ार रुपये ले लीजिए। तो जिन भाइयों को भी ट्वेल्थ जनरेशन के पीसी बनवाना है, थर्टीन जनरेशन या फिर फोर्टीन जनरेशन को, भाई मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो। मैं आपको बेस्ट प्राइस में बेस्ट मशीन आप लोगों को बना के दूंगा। जो मैं मशीन बना के दूंगा वो मशीन में कभी इशू नहीं आएगा, चाहे वो फोर्टीन जनरेशन का आई नाइन ही मशीन क्यों ना हो, उसमें भी आपको ब्लू स्क्रीन देखने को। इस वीडियो से आप लोगों को थोड़ा सा भी कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ में मेरा वीडियो को ज़रूर शेयर करना, ताकि वो लोग मशीन लेने के टाइम पे इन बातों को ध्यान रखें।